ओके, सो अपना जो नेक्स्ट टॉपिक है वो स्टार्ट कर रहे हैं हम लोग, that is federalism. ये आपका सेवेंथ यूनिट है, फेडरलिज्म सेवेंथ यूनिट है। फेडरलिज्म का बेसिक मतलब आप लोग जानते हो, जो कॉन्स्टिट्यूशन होता है वो खुद ही पावर को डिवाइड कर देता है। छह बेसिक फीचर बताए जाते हैं फेडरलिज्म के, जनरल बात जो नोन है। फेडरलिज्म को इंश्योर करने के लिए छह बातें होती हैं जो जनरली इंश्योर करती हैं। Written constitution, rigid constitution, supremacy of constitution, तीन पॉइंट तो हो गए कॉन्स्टिट्यूशन पे। इसके अलावा डुअल गवर्नमेंट, जिसे आप डिवीजन ऑफ पावर भी बोल सकते हो, इंडिपेंडेंट जुडिशरी और बाई कैमरलिज्म। ये छह एलिमेंट हैं, ये छह एलिमेंट हैं जिस जो किसी भी कंट्री में अगर आपको टेस्ट करना है कि फेडरलिज्म है कि नहीं है तो इन छह पैरामीटर्स पे चेक कर लो, पता चल जाएगा। अमेरिका में दो और एडेड हैं, अमेरिका में दो और एडेड हो जाते हैं। यूएसए में वहां पे होता है डबल सिटीजनशिप और डबल कॉन्स्टिट्यूशन। अब आपको पता है कि सारे प्रोविजन इस तरीके से फ्रेम किए गए हैं ताकि स्टेट्स की अथॉरिटी को जो सेंटर है वो ओवर पावर ना करने पाए। हमें पता है फेडरलिज्म में एक यूनिट होती है और दूसरा सेंटर होता है। सेंटर यूनिट को पावर डिवॉल्व नहीं करता, बल्कि ये पावर्स दी जाती हैं कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू। दोनों का अपना स्पेसिफिक डोमेन होता है काम करने का और वो डोमेन बिल्कुल क्लियर होता है, कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू उनको डिवाइड कर दिया जाता है। एक बहुत ही नेचुरल सी बात है कि किसी भी जगह पे जो यूनिट्स होती हैं वो स्टेट से कम पावरफुल होती हैं, वो कलेक्टिवली तो इक्वेट कर सकती हैं सेंटर की पावर को, लेकिन अलग-अलग वो कमजोर होती हैं और इस बात की पूरी पॉसिबिलिटी रहती है कि जो सेंटर है वो यूनिट्स की पावर को छीन ले। तो जो फेडरलिज्म के फीचर्स हैं वो एक्चुअली में स्टेट या यूनिट्स जो होती हैं अलग-अलग जगह उन्हें अलग-अलग नामों से पुकारा जाता है, ठीक है। हमारे यहाँ स्टेट कहा जाता है, किसी जगह पे कैंटन कहा जाता है ना। स्विट्जरलैंड में 20 कैंटन है, 6 हाफ कैंटन है, तो 20 कैंटन से दो-दो मेंबर जाते हैं 40, और एक मेंबर हाफ कैंटन से जाता है, तो वहाँ की, वहाँ के भी जो हाउस ऑफ स्टेट्स होता है उसमें 46 मेंबर्स होते हैं, तो वो सिमेट्रिकल है, ठीक है। बट फिर भी देखिए जो एक तरीके का फेडरलिज्म वहां तैयार किया गया है, जनरल नोशन ऐसा होता है कि कभी भी स्टेट जो सेंटर है वो इतना पावरफुल ना होने पाए किसी भी मॉडल में, चाहे वो सिमेट्रिकल हो या असिमेट्रिकल हो। No one knows the time. मैं कह रहा हूं चलो आज अमेरिका में आपको लग रहा है कि जो, अ, स्टेट्स हैं वो ज्यादा पावरफुल हैं। सिविल वॉर आपको याद है, सिविल वॉर को एक ओर से तो सेंटर ने लीड किया था ना, उन्हें कुछ स्टेट्स का समर्थन था। मैं कह रहा हूं दो चार स्टेट जो पावरफुल हैं वो सेंटर के फेवर में आ गए और आपने बाकी के 46 को अंडरमाइन कर दिया, तो, तो ऐसा भी तो पॉसिबल है। तो जो कॉन्स्टिट्यूशन में फेडरेशन के फीचर्स होते हैं वो एक्चुअली में यूनिट्स को बचाते हैं कि उन्हें सेंटर कभी ओवर पावर ना करने पाए। इसीलिए कहा जाता है कि रिटन कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, हर चीज साफ-साफ लिखी होनी चाहिए, कौन किसका पावर है, कोई किसी को एब्रोगेट नहीं करेगा। कॉन्स्टिट्यूशन में जो लिखा है पता चला उन्होंने बदल दिया, सेंटर के पास अमेंडमेंट करने की अथॉरिटी होती है।
तो उन्होंने चेंज कर दिया, तो कॉन्स्टिट्यूशन रिजिड होना चाहिए, अकेले वो चेंज ना कर लें। जैसे अमेरिका में तो बहुत पावर होती है स्टेट्स को चेंज करने की, हमारे यहाँ तो
स्टेट्स भी सर बड़े बड़े हैं ना वहाँ पे सर। सर लेंदिएस्ट कॉन्स्टिट्यूशन तो स्टेट्स के ही है सर वहाँ
वहाँ पे बड़े कॉन्स्टिट्यूशन स्टेट के हैं। दूसरा, वहाँ पे जो यूनियन का कॉन्स्टिट्यूशन भी है उसमें भी अमेंडमेंट में स्टेट्स का बहुत बड़ा रोल होता है। वहाँ का जो सेंटर है, मतलब जो फेडरल लेजिस्लेचर है, वो तो सिंपल मेजोरिटी से, मतलब हाँ सिंपल मेजोरिटी से पास कर देता है। स्टेट्स जो होते हैं वो टू थर्ड मेजोरिटी से पास करते हैं amendment, states two third majority से पास करते हैं। तो जो रियल प्रोसीजर होता है अमेंडमेंट का वहां के कॉन्स्टिट्यूशन का, वो स्टेट्स में जाता है। तो कॉन्स्टिट्यूशन इतना ईजी नहीं होना चाहिए ना कि आप फटाक से उसको टेम्पर कर दो। चलो कॉन्स्टिट्यूशन में सब कुछ लिखा भी हुआ है, आप उसको आराम से टेम्पर भी नहीं कर सकते, चेंज भी नहीं कर सकते। हम मानते ही नहीं कॉन्स्टिट्यूशन, खत्म खेल, काहे का का पावर। इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम होना चाहिए, पार्लियामेंट सुप्रीम नहीं हो सकती। पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी होती है ना यूके में, यूके में पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी होती है, यूके में पार्लियामेंट ही सब कुछ है। इनफैक्ट हाईएस्ट अपील भी वहीं पे होती है, यूके में ही होती है। यूके में छह तरीके, house of lords, house of lords में नौ मेंबर होते हैं, नौ ज्यूरी के मेंबर होते हैं, और उन्हें वहां का क्राउन नॉमिनेट करता है। वो जो नौ मेंबर नॉमिनेट किए जाते हैं, छह तरीके के मेंबर्स होते हैं वहां के हाउस ऑफ लॉर्ड्स में। कुछ क्लर्जी होते हैं, कुछ पुराने जो प्रिंस वगैरह होते हैं उनकी फैमिली के लोग जाते हैं। अभी तो 2000 के बाद तो नॉर्मल लोग भी जाने लगे हैं, पहले नॉर्मल लोगों का जाना अलाउड नहीं था हाउस ऑफ लॉर्ड्स में, अभी ऑर्डिनरी लोग भी जा सकते हैं। आपने कुछ बढ़िया काम किया उस सोसाइटी में तो वो लोग नॉमिनेट कर देते हैं। तो वो जो नौ ज्यूरी के मेंबर होते हैं वो हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील होते हैं। लेकिन वहां पे ऐसा नहीं होता, वहां पे जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो सुप्रीम है, आप कॉन्स्टिट्यूशन के साथ कोई टेम्परिंग नहीं कर सकते। पावर का डिवीजन होना चाहिए क्लियर कट, और ये डिवीजन यहां होना चाहिए रिटन कॉन्स्टिट्यूशन में। और इसके अलावा जुडिशरी इंडिपेंडेंट हो। चलो अगर आपने सारी गड़बड़ी कर दी, आप कॉन्स्टिट्यूशन को मानते ही नहीं, तो आप जाओगे कहाँ? जाओगे तो वहीं अल्टीमेटली जुडिशरी के पास ना, और वही अल्टीमेटली जो आपकी सिक्योरिटी है उसे इंश्योर करेगा कि आपकी अथॉरिटी छीनी ना जाए। अगर आप स्टेट स्टेट में ही रह गए तो सेंट्रल लेवल पे तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, फेडरल गवर्नमेंट है, वो कुछ भी करेगी। तो फेडरल लेवल पे, सेंट्रल लेवल पे स्टेट्स का से होना चाहिए। इसके लिए बाई कैमरलिज्म जरूरी है। हर जगह जहां फेडरेशन होता है वहां पर एक अपर हाउस होता है, और जो अपर हाउस होता है वो स्टेट्स को रिप्रेजेंटेशन देता है। ब्रिटेन में भी अपर हाउस है, हाउस ऑफ लॉर्ड्स, लेकिन वो स्टेट्स के रिप्रेजेंटेशन के लिए नहीं है, वो वहां के एरिस्टोक्रेसी के रिप्रेजेंटेशन के लिए है। वहां भी हाउस ऑफ लॉर्ड्स है, तो वहां का जो हाउस ऑफ लॉर्ड्स है ना वो सीनेट और राज्यसभा नहीं है। यहाँ पे जो सीनेट और राज्यसभा है वो स्टेट्स को रिप्रेजेंटेशन देते हैं, वहां पे वो स्टेट्स को रिप्रेजेंटेशन नहीं देता। आते हर जगह से लोग हैं, लेकिन वो स्टेट्स के रिप्रेजेंटेशन के लिए है नहीं, वो वहां के ट्रेडिशनल आउटलुक को दिखाता है जो उनका
यूके वैसे भी तो सर पाँच छः ही है ना वो जो यूनिट जो टोटल ग्रेड जो ग्रेट ब्रिटेन है वो तो पाँच ही है सर।
हाँ मतलब नदर आयरलैंड है आपका, वेल्स है, स्कॉटलैंड है, तो वहाँ पे जो भी यूनिट्स हैं, बट वो उनके रिप्रेजेंटेशन के लिए बनाया नहीं गया है, वो उनके एरिस्टोक्रेसी को मेंटेन करने के लिए बनाया गया है जो वहाँ का अपर हाउस है।
नॉर्दर्न आयरलैंड
लेकिन जो फेडरेशन, फेडरल सिस्टम में अपर हाउस होता है वो स्टेट्स के रिप्रेजेंटेशन के लिए बनाया जाता है। तो ये तो फेडरल सिस्टम का एक बेसिक सा मतलब हो गया, ठीक है। ये जनरल बात है, बहुत जनरल बात है। मतलब अगर हम फेडरल सिस्टम के बारे में बात कर रहे हैं तो इतना तो एक्सपेक्टेड रहेगा कि आपको इतना तो पता है, इतना भी नहीं पता है तो फिर इस चैप्टर की फंडामेंटल अंडरस्टैंडिंग में दिक्कत होगी। अब इसके लिए सिंपल सा ये छह एलिमेंट दिमाग में रख लो, तीन कॉन्स्टिट्यूशन पे ही है, written constitution, rigid constitution, supremacy of constitution, इसके बाद डुअल पॉलिटी, इंडिपेंडेंट जुडिशरी और एंड बाई कैमरलिज्म, और सबका अपना एक रीजन है। अमेरिका में जाओगे तो दो ऐड हो जाएँगे, डबल कॉन्स्टिट्यूशन डबल सिटीजनशिप हो गया, ठीक है। चलिए ये बेसिक सी बात हो गई फेडरलिज्म के बारे में। आगे बढ़ते हैं, इंडियन मॉडल ऑफ फेडरलिज्म के क्या फीचर्स हैं और किस एक्सटेंट तक इसे क्वासी फेडरल कहा जा सकता है, ये क्वेश्चन आता है। इस क्वेश्चन को हम एड्रेस करेंगे। जब हम फेडरलिज्म की बात करते हैं तो मन में एसोसिएटेड कुछ क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो ये उनमें से एक क्वेश्चन है जो मन में आता है, what is principle of subsidiarity, जिसके बेसिस पे पूरा फेडरलिज्म वर्क करता है। जो फेडरलिज्म है वो वर्क करता है प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी पे। तो वो है क्या? सब्सिडियरिटी के प्रिंसिपल को मैं हजार तरीके से टेक्निकली डिस्कस कर दूँ, बस उसका सीधा सा मतलब यह है कि जो काम आप कर सकते हो वो मैं क्यों करूँ, वो मैं क्यों करूँ, वो आप करो। और जो काम मैं कर सकता हूँ <laughs> वो भी मैं क्यों करूँगा, वो भी आप करोगे, वो मैं करूँगा। जो काम मैं कर सकता हूँ वो मैं करूँगा, वो फिर वहाँ जो ऑफिस में बैठे लोग हैं वो क्यों करेंगे, और जो काम ऑफिस में बैठे लोग कर सकते हैं वो हम सुमित सर को क्यों बोलते करने को, ठीक है। और जो काम सुमित सर कर सकते हैं वो सुमित सर करेंगे, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि जो काम जिस लेवल पे हो सकता है उसका अपर लेवल वो काम ना करे, जो काम एक इंडिविजुअल लेवल पे हो सकता है उसे ग्रुप में ना किया जाए, ठीक है। आप जो काम अकेले कर सकते हैं उसमें अपनी फैमिली की हेल्प मत लीजिए, अपने दोस्तों की मदद मत लीजिए, ठीक है, वो काम अकेले कर लीजिए। जिस काम को आप अपनी फैमिली, बड़ा काम है कोई, अपनी फैमिली अपने दोस्तों की मदद से आप कर सकते हो, उस काम के लिए अपने नेबरहुड की मदद मत लीजिए, पड़ोसियों की मदद मत मांगिए। जिस काम को आप अपने पड़ोसियों की मदद से कर सकते हो उसके लिए आप स्टेट की मदद मत मांगिए। जिस काम को आप स्टेट की मदद से कर सकते हो उसे आप नेशनल लेवल की गवर्नमेंट से हेल्प मत मांगिए। वहाँ पे जो काम जहाँ हो सकता है उस काम को वहीं कर लिया जाए, उसे ही कहा जाता है सब्सिडियरिटी। मतलब जो अपर लेवल है वो सब्सिडरी रोल प्ले करेगा, वो आपको असिस्ट करेगा, मदद करेगा, आप वो काम कर सकते हैं वो करिए। इसी के बेसिस पे पूरा फेडरलिज्म वर्क करता है कि कुछ काम यूनिट्स के लेवल पे हो सकते हैं, कुछ काम स्टेट्स कर सकते हैं, उसे सेंटर क्यों करेगा, उसे स्टेट को करने दो ना। यही फेडरलिज्म का सेंट्रल फीचर है। तो ठीक है, ये यूनिवर्सली एक्सेप्टेड और एक्नॉलेज प्रिंसिपल है गुड गवर्नेंस का। प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी इंपॉर्टेंट है ये। मतलब फेडरलिज्म में वो जो बातें मैंने आपको बताई वो एक्चुअली में बहुत जनरल अंडरस्टैंडिंग के लिए जनरल स्टडीज की बातें थी। ऑप्शनल लेवल की बात इधर शुरू हो रही है कि जो फेडरलिज्म है वो प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी पे बेस्ड है। आप कभी भी अपना इंट्रोडक्शन उससे मत शुरू कर देना कि हाँ इन छह प्रिंसिपल पे फेडरलिज्म बेस्ड है, वो समझ जाएगा जीएस पढ़ के आए हो। ठीक है, यहां से शुरू करोगे तो उसको समझ में आ जाएगा कि आपको फंडामेंटल प्रिंसिपल पता है फेडरलिज्म का। और ये दुनिया भर में माना जाता है कि जहां पे सब्सिडियरिटी का प्रिंसिपल फॉलो होता है वहां पे गवर्नेंस बढ़िया चलता है। इसका मतलब यह है कि अगर कोई काम इंडिविजुअल लेवल पे हो सकता है तो गवर्नमेंट को वो काम नहीं करना चाहिए, या कोई काम अगर लोकल लेवल पे हो सकता है तो उसके ऊपर की गवर्नमेंट वो काम ना करे। स्टेट को वो काम नहीं करना चाहिए जो उसके नीचे के लेवल पे हो सकता है। ठीक है, तो यही इसका एक बेसिक सा मतलब है। प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी को इस ग्राफ में बताया गया है। जो काम इंडिविजुअल लेवल पे हो सकता है उसमें फैमिली फ्रेंड्स बिजनेस एसोसिएशंस की मदद आप मत लीजिए। जो यहाँ हो सकता है उसमें नेबरहुड ना जाए, जो यहाँ हो सकता है वहां पर रीजनल लोकल गवर्नमेंट्स ना जाए, और जो यहाँ हो सकता है वहां पे नेशनल गवर्नमेंट या फेडरल गवर्नमेंट ना आए। यही है principle of subsidiarity. General aim इस प्रिंसिपल का यही होता है कि डिग्री ऑफ इंडिपेंडेंस हो लोअर अथॉरिटी को हायर बॉडी के रिलेशन में। जो लोअर लेवल पे काम करने वाली बॉडीज हैं वो अपने ऊपर की अथॉरिटीज से इंडिपेंडेंट होने पता है क्या काम करना है, और जो लोकल अथॉरिटी है वो सेंट्रल अथॉरिटी के रिस्पेक्ट में। ठीक है, इसमें पावर शेयरिंग चलती है, सबका अपना पावर डिवाइडेड होता है। ओके, तो ये तो बेसिक सा मतलब हो गया principle of subsidiarity, and this is the basis for the federalism all over the world. पूरी दुनिया में फेडरलिज्म का बेसिस है प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी, जिसका जो काम है वो करे। डेलीगेशन क्या होता है? क्योंकि फेडरलिज्म में टास्क या पावर्स डेलीगेट की जाती हैं। ठीक है, तो हम कुछ बेसिक्स समझ रहे हैं फेडरलिज्म के, कुछ बेसिक्स जिनके ऊपर फेडरलिज्म वर्क करता है। तो फेडरलिज्म प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी पे वर्क करता है। प्रिंसिपल में जो फेडरलिज्म है उसमें डेलीगेशन होता है। डेलीगेशन होता है पावर का, और जो पावर का डेलीगेशन होता है वो अल्टीमेटली अगर आप देखें तो एग्जीक्यूटिव एक्शन में देखने को मिलता है। इंडिया में ऑफ कोर्स, इंडिया में अगर आप फेडरलिज्म को देखोगे तो वो आपको ज्यादा एग्जीक्यूटिव एक्शन में मिलेगा, जबकि आप अगर अमेरिका में जाओगे तो वो लेजिस्लेटिव एक्शन में दिखेगा। यहाँ पे ज्यादातर लॉज बनाए जाते हैं यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा और उनका एग्जीक्यूशन स्टेट करता है। तो कहा जाता है कि इंडिया में जो फेडरलिज्म है that is on executive level, while federalism in USA is on legislative level. वहां पे वो कानून भी बनाते हैं।
ये
जुडिशरी के लेवल पे भी है। तो देखिए यहाँ पे जो एग्जीक्यूटिव एक्ट होते हैं उसमें दो तरीके से पावर्स डिवाइड होती हैं। एक जो मैकेनिज्म है उसे कहा जाता है डिवोल्यूशन और दूसरा होता है डिसेंट्रलाइजेशन। डिवोल्यूशन और डिसेंट्रलाइजेशन देखने में लगभग या सुनने में जो वर्ड्स हैं वो एक जैसे लगते हैं। मतलब आपको लगता होगा कि डिसेंट्रलाइजेशन में भी हम ग्रास रूट लेवल पे पावर को लेके जाते हैं और डिवोल्यूशन में भी पावर का बंटवारा हो जाता है। तो एग्जैक्टली दोनों में क्या अंतर है? डिवोल्यूशन होता है लेजिस्लेटिव एक्ट के जरिए, जबकि डिसेंट्रलाइजेशन होता है कॉन्स्टिट्यूशन के जरिए। And that is the only difference between the devolution and decentralisation. होता दोनों में एक ही है, काम दोनों में एक ही होता है। जो सेंटर है वो स्टेट को कोई काम दे देगा करने को, बोलेगा ये आपका, ये आप करो। लेकिन अगर ये उन्होंने एक पार्लियामेंट में लॉ पास करके किया तो उसे कहा जाएगा डिवोल्यूशन, कि उन्होंने अपना कुछ जो पावर है उसका डिवोल्यूशन किया है। लेकिन अगर आप इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन में बदलाव करो, अमेंडमेंट कर दो, तो उसे डिसेंट्रलाइजेशन कहा जाएगा। ठीक है, जैसे जब हमने सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट किया तो हमने कहा कि ये एक लीप फॉरवर्ड था टुवर्ड्स डिसेंट्रलाइजेशन। क्यों? क्योंकि, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया। और ऐसे तो कई सारी पावर, जैसे सरकार कहती है कि ये टैक्स आप वसूल लो, हाँ पहले हम वसूलते थे, हमारा आपका बंटवारा होता था, अब आप वसूल लो, हमारा आपका बंटवारा हो जाएगा। होगा वही, पहले हम वसूलते थे, अब आप वसूल लो। बोलेंगे हम कैसे वसूलते, कहते हैं पार्लियामेंट में लॉ बना दे रहे हैं। उन्होंने लॉ बना दिया कि ये एक्ट अब स्टेट गवर्नमेंट वसूलेगी। अब ये डिवोल्यूशन ऑफ पावर है, ये पावर का डिवोल्यूशन है, ये डिसेंट्रलाइजेशन नहीं है, ये बाई एक्ट हो रहा है। ठीक है, तो बस आप ये जान लीजिए कि डिवोल्यूशन और डिसेंट्रलाइजेशन एक जैसे होते हैं, बस एक बेसिक सा अंतर है। अब देखिए, अब एग्जैक्ट मतलब फेडरलिज्म क्या है। अभी तक मैंने आपको केवल तीन बातें बताई। एक तो मैंने आपको फेडरलिज्म का जनरल मतलब बताया, जो आप जनरल स्टडीज में भी पढ़ते हो, ठीक है, कि फेडरलिज्म के छह फीचर्स हैं, अमेरिका में दो ऐड हो जाते हैं, उधर आठ हो जाते हैं, बाकी जनरल छह हैं। मतलब ऐसे ही पढ़ने के पर्सपेक्टिव से ऐड करने को आप कुछ भी ऐड कर लो, कोई हार्ड एंड फास्ट ये छह सात आठ नहीं है। तो मैंने आपको एक तो ये बता दिया कि क्या बेसिक मतलब है, दूसरा ये प्रिंसिपल ऑफ सब्सिडियरिटी पे बेस्ड है, तीसरा कि इसमें डिवोल्यूशन और डिसेंट्रलाइजेशन में क्या मतलब होता है। अब चौथा पार्ट है इसका कि फेडरलिज्म का मतलब क्या है। जो फेडरलिज्म है ये एक्चुअली में लैटिन वर्ड फोर्डिस से बना हुआ है। इसका मतलब होता है कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट का मतलब ये है कि एक्चुअली में फेडरलिज्म में एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, जिस कॉन्ट्रैक्ट के जरिए डिसाइड किया जाता है कि कौन सा काम सेंटर करेगा और कौन सा काम उसकी यूनिट्स करेंगी। और ये कॉन्ट्रैक्ट कहाँ है? कॉन्स्टिट्यूशन में है। मतलब यहाँ पे फेडरलिज्म में जो कॉन्ट्रैक्ट है वो कॉन्स्टिट्यूशन है। Constitution works as an
Contract.
works as a contract. ठीक है, तो कॉन्स्टिट्यूशन ही कॉन्ट्रैक्ट डॉक्यूमेंट है। दुनिया का पहला ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन यूएसए में बना जिसने पावर्स को डिवाइड किया सेंटर और यूनिट के बीच में। तो ये तो मतलब हो गया बेसिक ऑन टर्म मतलब हो गया फेडरलिज्म का जो लिटरल मतलब है वो क्या है, it is the mean, it means contract. अलग अलग स्कॉलर्स कैसे देखते हैं फेडरलिज्म को? विलियम एच रिकर और ए वी डाइसी, इनका क्या ओपिनियन है फेडरलिज्म को लेकर? विलियम एच रिकर, ये कहते हैं कि फेडरलिज्म में कम से कम कुछ ऐसा एरिया तो एकदम क्लियर होना चाहिए कि इसमें कौन क्या करने वाला है। मतलब कुछ एरिया तो स्पेसिफाइड होना चाहिए ना कि इधर ये वाला काम स्टेट करेगा, ये वाला सेंटर करेगा, ये हो गया तो फेडरलिज्म। सीधा सब, कुछ ज्यादा इधर उधर की बात नहीं कर रहे हैं, सीधी बात कर रहे हैं कि at least some areas will be there जहां पे फिक्स हो कि ये सेंटर का काम है, ये स्टेट का काम है, तो फेडरलिज्म हो गया। ठीक है, नेक्स्ट एवी डाइसी। एवी डाइसी कहते हैं कि फेडरलिज्म एक पॉलिटिकल अरेंजमेंट है जहां पे यूनिट्स यूनियन तो बनाना चाहती हैं लेकिन यूनिफॉर्मिटी नहीं। फेडरलिज्म एक ऐसा अरेंजमेंट है जहां पे यूनिट्स यूनियन तो बनाना चाहते हैं लेकिन यूनिफॉर्मिटी नहीं। वो चाहते हैं कि वो इकट्ठा हो जाएं और एक साथ रहें, लेकिन वो ये नहीं चाहते कि सब एक जैसे हो जाएं। तमिलनाडु जो है वो इंडिया के यूनियन में रहना चाहता है लेकिन वो अपना कल्चर नहीं बदलना चाहते। अगर ऐसा अरेंजमेंट आपको चाहिए तो आपको फेडरलिज्म चाहिए जहां पे लोग इकट्ठा तो हो जाएं लेकिन अपनी आइडेंटिटी मेंटेन करके रखें। वही सैलेड बॉल मॉडल जो हमने देखा था ना कि आप सैलेड बॉल की तरह रहते हो, आप हो तो इकट्ठा एक ही बॉल में हो लेकिन सब अपनी अलग-अलग आइडेंटिटी के साथ हो। जैसे इंडिया में कास्ट सिस्टम सैलेड बॉल की तरह रहता है ना, इंडिया का जो कल्चर है वो सैलेड बॉल है, मेल्टिंग पॉट नहीं है। वैसे ही ये कहते हैं फेडरलिज्म में यूनिट्स होती हैं। अब देखिए फेडरलिज्म जो है वो इंडिया में किन ऑब्जेक्टिव्स के साथ आया, what were the objectives for bringing federalism in India. Bharat एक बहुत बड़ा देश है, मतलब किसी भी देश में, हम नॉट जस्ट इंडिया, हम जनरल बात कर रहे हैं, इंडिया हो गया, यूएसए हो गया, बहुत बड़े देश हैं, डाइवर्स कंट्री है, तो डाइवर्सिटी को अकोमोडेट करने के लिए आपको चाहिए। दूसरा, जो डिवीजन ऑफ पावर है और सब्सिडियरिटी प्रिंसिपल है उसे इंप्लीमेंट करने के लिए आपको फेडरलिज्म चाहिए। तीसरा, सिक्योरिटी के पर्पज से अलग-अलग रहोगे, ज्यादा आपके पास ऑटोनॉमी रहेगी तो आप अपनी सिक्योरिटी इंश्योर नहीं कर पाओगे, इकट्ठा रहोगे, यूनाइटेड रहोगे, ताकतवर रहोगे। और चौथा, एक कॉमन मार्केट बन जाएगा, एक कॉमन इकोनॉमी बन जाएगी। जब इकोनॉमी कॉमन हो, रिसोर्सेज का सही से मोबिलाइजेशन हो तो ग्रोथ अच्छी होती है। अलग-अलग रहोगे तो सब परेशान रहोगे। ठीक है, तो ये कुछ बेसिक से ऑब्जेक्टिव्स रहे फेडरलिज्म के। अल्फ्रेड स्टीफन वो तीन मॉडल्स बताते हैं फेडरेशन के फॉर्मेशन के। पहला मॉडल है कमिंग टुगेदर मॉडल, दूसरा है होल्डिंग टुगेदर मॉडल और तीसरा है पुटिंग टुगेदर मॉडल। सिंपल है एकदम। आप सभी लोग यहां पर, हम सभी लोग यहां पे इकट्ठा हुए, हमने प्लान बनाया कि हम क्लास लेंगे, आप लोग आए पढ़ने के लिए, मैं आया पढ़ाने के लिए। ये है कमिंग टुगेदर मॉडल। सभी लोग इकट्ठा हुए और हमने म्यूचुअली कुछ डिसाइड किया, दैट इज कमिंग टुगेदर। कई बार हम ऐसा करते हैं ना कि कल क्लास का टाइम क्या रख लिया जाए, इतने बजे रख लेते हैं, that is coming together model. सबका से है। कमिंग टुगेदर मॉडल जो है वो यूएसए का है। यूएसए में तेरह स्टेट्स एक साथ आए और उन्होंने एक फेडरेशन बनाया, that is coming together model. ठीक है, ये है होल्डिंग टुगेदर। होल्डिंग टुगेदर का मतलब ये है कि आपका से तो नहीं है, आना तो आपको पड़ेगा, क्लास शेड्यूल्ड है, क्लास शेड्यूल्ड है, मैं आया हूं पढ़ाने के लिए, लेकिन मैं कोई मनमानी नहीं कर रहा हूं। अगर आप कोई बात कह रहे हो तो आपकी बात सुनी जा रही है, मतलब आपका से है और आपकी बातें रेस्पेक्ट की जा रही हैं, समझी जा रही हैं। दैट इज होल्डिंग टुगेदर। मैंने कोई जबरदस्ती नहीं करी हुई है, बस हमने हाथ पकड़ा हुआ है। कमिंग टुगेदर का मतलब है कि सब लोग साथ में आके बैठे हैं। होल्डिंग टुगेदर मतलब ये है कि मैंने हाथ पकड़ा हुआ है और आप हाथ छुड़ा भी सकते हो, ठीक है, आप हाथ छुड़ा सकते हो, यू हैव ऑप्शन। तो ये तो होता है होल्डिंग टुगेदर। छुड़ा नहीं सकते, जनरल सी बात है कि आपकी कंसेंट इन्वॉल्व होती है। कन्फेडरेशन में होता है ये, कन्फेडरेशन में आप हाथ छुड़ा सकते हो। अमेरिका इनिशियली कन्फेडरेशन की तरह काम करता था, जहां पे लोगों को ऐसा लगता था they have right to cede, बाद में पता चल गया कि नहीं है, तो वो उनको भ्रम था ऐसा दे कैन सीड। उन्होंने कोशिश की सिविल वॉर में, बट ऐसा हो नहीं पाया। तो होल्डिंग टुगेदर का जो मॉडल है वो इंडिया में है, और होल्डिंग टुगेदर का मतलब ये है कि हमने हाथ पकड़ रखा है, तो कस के पकड़ा हुआ है, छोड़ने नहीं देते हैं, बट एक्चुअली में आपका हाथ पकड़ा है तो जिम्मेदारी ली है। ये इंडिया का मॉडल है। यहां पे सभी स्टेट्स अपनी मर्जी से नहीं आए, हमने उन्हें इकट्ठा किया। कुछ लोगों तो, को तो उनकी बिना मर्जी के भी इकट्ठा किया गया, लेकिन उनकी इंपॉर्टेंस है, उनका से है, उनको हमने जबरदस्ती नहीं रखा हुआ है, उनको इज्जत सम्मान मिलता है, ठीक है। और फिर है third model, putting together. USSR हो तो हो, जाने की सोचना भी मत, आपकी इज्जत करेंगे कि नहीं करेंगे, इधर ही बैठना पड़ेगा, इधर ही बैठना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे ये जो क्लास है, ये जो क्लास है, ये मेरे लिए होल्डिंग टुगेदर मॉडल पे वर्क करती है, लेकिन जब मैं कॉलेज में क्लास लेता हूं तो वो पुटिंग टुगेदर मॉडल पे काम करती है। क्लास में से निकल मत जाना, और लेट हो गए हो तो घुस मत जाना, तो वो पुटिंग टुगेदर चलता है। कॉलेज में डिसिप्लिन थोड़ा ज्यादा मेंटेन करना पड़ता है, यहाँ पे फ्रीडम है, आपकी विल है, आप क्लास करना चाहते हो कि नहीं करना चाहते हो, आपके लिए ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। यूएसएसआर का मॉडल था पुटिंग टुगेदर का। देखिए डिफरेंस होता है यूनिटरी मॉडल में, कन्फेडरेशन में और फेडरेशन में। यूनिटरी मॉडल है यूके का, कन्फेडरेशन का मॉडल अब देखो पहले यूएसएसआर था, अब ऐसी कोई कंट्री नहीं रह गई है जिसको आप कन्फेडरेशन कह सको। कुछ कन्फेडरेशन वाले ग्रुप्स हैं, जैसे कि ईयू हो गया, सार्क हो गया, इन्हें आप आज कन्फेडरेशन कह सकते हो बिकॉज इनकी यूनिट्स अलग हो सकती हैं। फेडरेशन और कन्फेडरेशन में सिर्फ एक ही अंतर है, कन्फेडरेशन में यूनिट्स जब चाहें अलग हो सकती हैं, फेडरेशन में से यूनिट्स अलग नहीं हो सकती। अमेरिका पहले कन्फेडरेशन की तरह काम करता था बिफोर सिविल वॉर, उसके बाद वो फेडरेशन बन गया। ये हो गया कि भाई इधर से किसी को जाने नहीं देंगे, जो है सो है, और फेडरेशन में इंडिया आ जाएगा, यूएसए भी आ जाएगा। देखिए जो यूनिटरी सिस्टम होता है उसमें होती है एक नेशनल गवर्नमेंट और एक स्टेट गवर्नमेंट, लेकिन जो पावर का कॉन्सेंट्रेशन होता है वो नेशनल गवर्नमेंट में होता है। जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं उन्हें उतनी ही पावर, उतनी ही अथॉरिटी होगी जितना नेशनल गवर्नमेंट उनको देगी। जैसे ब्रिटेन का मॉडल ले लीजिए, वहां पे वेल्स को, स्कॉटलैंड को या फिर जो नॉर्दर्न आयरलैंड है उसको कितनी पावर होगी वो एक्चुअली में वही जो सेंट्रल गवर्नमेंट है यूनाइटेड किंगडम की वो डिसाइड करती है, वो डिसाइड करते हैं कि किसको कितनी पावर दी जाएगी। फिर फेडरल सिस्टम, यहाँ पे जो नेशनल गवर्नमेंट है वो हायरार्की में ऊपर होती है, स्टेट गवर्नमेंट नीचे होती है, जबकि यहाँ पे दोनों बराबर होते हैं, स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट।
बराबर काम करते हैं, ठीक है। और कन्फेडरेशन में स्टेट गवर्नमेंट ऊपर चली जाती है, नेशनल गवर्नमेंट नीचे चली जाती है। जैसे ईयू, ईयू में सारी कंट्रीज इकट्ठा हुई हैं और फिर ईयू का पार्लियामेंट बना है। वहां पर ईयू का पार्लियामेंट इंपॉर्टेंट नहीं है, वो कंट्रीज इंपॉर्टेंट है। शार्क, शार्क में ये कंट्रीज जो हैं इकट्ठा हैं, या फिर बिम्स्टेक है, यहाँ पे जो कंट्रीज इकट्ठा हुई हैं वो कंट्रीज इंपॉर्टेंट है। बिम्स्टेक का सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, वो तो जब चाहेंगे तोड़ देंगे उसको। तो जो कन्फेडरेशन होता है उसमें स्टेट हायरार्की में ऊपर होता है और जो नेशनल गवर्नमेंट होती है वो नीचे होती है। फेडरेशन में दोनों बराबर होते हैं और यूनिटरी सिस्टम में जो नेशनल गवर्नमेंट होती है वो ऊपर होती है और स्टेट गवर्नमेंट नीचे होता है। ये पावर इक्वेशंस हैं, ये पावर इक्वेशंस हैं टाइप ऑफ पॉलिटिकल सिस्टम में, टाइप्स ऑफ पॉलिटिकल सिस्टम में ये पावर इक्वेशंस हैं, ठीक है। यूके में जो पावर है सब नेशनल गवर्नमेंट की, उसे सेंटर डिवॉल्व करता है बाय लॉ। कॉन्स्टिट्यूशन है नहीं अमेंड करने को उनके पास। हमने कहा ना डिवोल्यूशन होता है वहां पावर का, डिसेंट्रलाइजेशन नहीं हो सकता क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, तो चेंज क्या करेंगे? कुछ एक्ट्स हैं, पार्लियामेंट एक्ट है उनका 2011 का, 1951 का, जिसी से उनका सारा काम चलता है। इसका मतलब यह है कि उनके पास कोई ओरिजिनल पावर नहीं है। जो भी यूनिट्स हैं they do not have original power, और ये सेंट्रल गवर्नमेंट के सबऑर्डिनेट होते हैं, हायरार्की में नीचे होते हैं। सेंटर ऊपर होता है, स्टेट नीचे होता है। ये तो हो गया यूनिटरी सिस्टम यूके का। कन्फेडरेशन, ईयू और सार्क, ये बिल्कुल ऑपोजिट है। यहां पे जो डेली, यूनिट डेलीगेट यूनिट्स जो होती हैं, यानी कि स्टेट्स इकट्ठा होते हैं और वो सेंटर को पावर देते हैं, वो सेंटर को पावर देते हैं। सार्क का जो सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन है उसके पास कितनी पावर होगी वो कंट्रीज डिसाइड करेंगी। ईयू के पार्लियामेंट के पास के पास कितनी पावर होगी वो ईयू की कंट्रीज डिसाइड करेंगी। यहां पे यूनिट सेंटर को पावर देते हैं, एकदम उल्टा चलता है। और फिर आता है फेडरेशन, यहां पे कोई किसी को पावर नहीं देता, यहां पे कॉन्स्टिट्यूशन दोनों को पावर देता है, ठीक है। तो यूनिटरी गवर्नमेंट में सेंटर स्टेट को पावर देता है, कन्फेडरेशन में स्टेट सेंटर को पावर देता है, लेकिन फेडरेशन में कोई किसी को पावर नहीं देता क्योंकि दोनों बराबर हैं। और जब दो लोग बराबर के हैं तो कोई एक दूसरे को कुछ देता नहीं है, कोई थर्ड पर्सन होता है, कोई थर्ड एंटिटी होती है। तो कॉन्स्टिट्यूशन यहां पर है जो पावर्स को डिवाइड करता है, ठीक है। वैसे तो मैंने आपको छह प्रिंसिपल्स बताया जिसके बेसिस पे हम जज करते हैं कि हाँ फेडरेशन है कि नहीं है। अमेरिका में आठ हो जाते हैं जनरल समझने के या दिमाग में रखने के पर्सपेक्टिव से, ऐसा कोई गिनती नहीं है। बट यूएसए का जो सुप्रीम कोर्ट है उसने बोला कि जो फेडरेशन है उसमें कम से कम तीन चीजें होनी चाहिए तभी आप उसे फेडरेशन कह सकते हो। ये यूएस का सुप्रीम कोर्ट कह रहा है, ये उनकी राय है, मतलब आप इसे हार्ड एंड फास्ट कोई रूल मत समझना। डिवीजन ऑफ पावर होना चाहिए, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन होना चाहिए, इंडिपेंडेंट जुडिशरी होनी चाहिए। अगर ये तीनों है तो आप किसी भी कंट्री को फेडरेशन कह सकते हो। अब इसके हिसाब से इंडिया फेडरेशन है कि नहीं है? बिल्कुल है। डिवीजन ऑफ पावर है सेवेंथ शेड्यूल से, कॉन्स्टिट्यूशन में रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है और इंडिपेंडेंट जुडिशरी है।
इंडिया के केस में तीनों ही हैं। आर्टिकल 131 है जो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन देता है सेंटर स्टेट रिलेशंस के मामले में सुप्रीम कोर्ट को। अगर इनके बीच में कोई भी विवाद है तो आर्टिकल 131 के तहत वो सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट उसको निपटाएगा। तो यहाँ पर जुडिशरी इंडिपेंडेंट है, अपने हिसाब से काम करती है, ठीक है। तो मतलब जो सुप्रीम कोर्ट का, उनका यूएसए के सुप्रीम कोर्ट का जो इंटरप्रिटेशन है उसके हिसाब से इंडिया एक फेडरेशन है। फिर केसी वियर आते हैं, कहते हैं नहीं है, ठीक है, बट अपना अपना सबका आर्ग्यूमेंट है। क्या इंडिया क्वासी फेडरल है? अब एक बंधु आएंगे, उनको अच्छा नहीं लग रहा है कि इंडिया फेडरेशन है, कुछ लोगों को बर्दाश्त नहीं होता। अब ये हैं कीनेथ क्लिंटन वियर, जिनको आप शॉर्ट में केसी वियर बोलते हो ना, तो केसी वियर ये कहते हैं इंडिया क्वासी फेडरल है, इंडिया एक ट्रू फेडरेशन नहीं है, इनका ये कहना है। ये किस बेसिस पे कहते हैं? ये कहते हैं देखिए इंडिया में जो सेंट्रलाइजेशन है वो बहुत ज्यादा है। जैसे इंडिया में बहुत सारी चीजें हैं जो सेंटर को ज्यादा पावर दे देती हैं, जैसे इमरजेंसी प्रोविजंस हैं, ऑल इंडिया सर्विसेज हैं, गवर्नर्स का अपॉइंटमेंट है, ठीक है, ये सारे जो हैं, यूनिफाइड जुडिशरी है, ये सब सेंटर को ज्यादा, मतलब जो डिवोल्यूशन है या फिर डिसेंट्रलाइजेशन है उसको क्लियर नहीं कर रखा है इन्होंने, डिवीजन ऑफ पावर क्लियर नहीं है इंडिया में। इसीलिए कहा जाता है कि इंडिया में ट्रू सेंस में फेडरलिज्म नहीं है। और ऐसा भी नहीं है कि ऐसा केवल इंडिया में है, कई सारे और देश हैं जहां पर धीमे धीमे फेडरेशन होने के बावजूद जो पावर्स हैं वो सेंटर के पास ज्यादा एक्यूमुलेट हो रही हैं। यूएसए के सिविल वॉर के पहले जो वहां के स्टेट्स थे उनके पास ज्यादा पावर हुआ करती थी, जो सेंटर था वो कमजोर था, लेकिन जैसे सिविल वॉर खत्म हुआ तो ये क्लियर हो गया कि स्टेट्स के पास इतनी पावर होगी नहीं। यूएसए का जो स्टेटस है वो नेशनल पॉलिटिक्स में, मतलब जो इंटरनेशनल लेवल पे बढ़ने लगा, और इंटरनेशनल लेवल पे जब यूएसए का स्टेटस बढ़ा तो स्टेटस को लीड कौन कर रहा था? वहां का फेडरल गवर्नमेंट लीड कर रहा था उसको, स्टेट्स नीचे के दर्जे पे चले गए। तो धीमे धीमे वहां पे भी जो एक डिसेंट्रलाइजेशन था जो कॉन्स्टिट्यूशन के जरिए उनके यहाँ किया गया था वो वीकन हुआ, वो वीकन हुआ, और वहां पे जो सेंटर है वो ज्यादा पावरफुल हुआ स्टेट्स के कंपैरिजन में। दो इसके मेजर रीजंस रहे। सिविल वॉर के बाद ये क्लियर हो गया स्टेट्स अलग नहीं हो सकते, और अगला पॉइंट ये है कि इंटरनेशनल स्टेटस बहुत बढ़ गया अमेरिका का, यूएसए का, और उसे लीड कर रहा था फेडरल गवर्नमेंट, कोई स्टेट उसे लीड नहीं कर रहा था, दे बिकेम पावरफुल। तो ये ट्रेंड हर जगह देखने को मिला है। इवन जो इंडिया का फेडरेशन है वो कभी स्टैटिक नहीं रहा है। 1990 के बाद अगर हम देखें तो इंडिया में जो स्टेट्स के पास, हम कह रहे हैं कि शुरू में जब इंडिया बना तो वहां पर इंडिया को थोड़ा ज्यादा यूनिटरी रखने की कोशिश की गई, एक ब्लेंड मेंटेन किया गया यूनिटरी और फेडरेशन का। तो सेंटर ने अपने पास कुछ पावर्स रखी ताकि एक वोलेटाइल कंट्री को मेंटेन किया जा सके। 1990 के बाद हम देख रहे हैं कि अब स्टेट्स के पास ज्यादा बार्गेनिंग पावर आई, कई सारी रीजनल पार्टीज इवॉल्व हुई, उन्होंने अलग अलग स्टेट्स को रूल करना शुरू किया, इकोनॉमिक एडवांसमेंट हुआ, तो उन्होंने बार्गेन करना शुरू किया सेंट्रल गवर्नमेंट से, तो वो ज्यादा पावरफुल हुए, वो ज्यादा पावरफुल हुए। एस आर बोम्मई केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि जो फेडरलिज्म है वो बेसिक स्ट्रक्चर है। उसके बाद से जो एक की फीचर था वो इतना स्ट्रांग हो गया कि स्टेट्स को समझ में आ गया कि भाई हमारी अपनी एक प्लेस है, अपना एक जगह है जिसको सेंटर छीन नहीं सकता, तो वो ज्यादा स्ट्रांग कंडीशन में आए। ये देखिए, ये अब केवल एक सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे ये भी कह दिया कि जो केसीवीआर बात बात पे बोलते रहते हैं, बाकी लोग बोलते रहते हैं, इंडिया ट्रू फेडरेशन नहीं है, इंडिया इंडिया क्वासी फेडरल है। क्यों क्वासी फेडरल है? क्यों? क्योंकि आपने अमेरिका के साथ कंपेयर किया और आपको लगा कि नहीं हम अमेरिका जैसे नहीं हैं। ये क्या बात हुई? मतलब आप अमेरिका को पैरामीटर क्यों मान रहे हो? अमेरिका में ऐसा क्या खास है कि आप अमेरिका को पैरामीटर मान के फिर डिसाइड करोगे कि कौन सी कंट्री फेडरल है कौन सी फेडरल नहीं है? सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि फेडरेशन के अलग अलग मॉडल्स हो सकते हैं। वो अमेरिकन मॉडल ऑफ फेडरलिज्म है, ये इंडियन मॉडल ऑफ फेडरलिज्म है, तो इसे क्वासी फेडरल कहना गलत है, इसे क्वासी फेडरल कहना गलत है। इंडिया अपना फेडरेशन है, India is a federation in itself, ये अपने आप में फेडरेशन है। अमेरिका के साथ कंपेयर करने की क्या जरूरत है आपको? ठीक है, तो सुप्रीम कोर्ट ने ये बोल दिया। अब यहां पे देखिए, यूएसए जो है वो डुअल फेडरलिज्म का एक एग्जाम्पल है, जबकि इंडिया कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का एक एग्जाम्पल है। ठीक है, डुअल फेडरलिज्म का मतलब ये होता है कि फेडरलिज्म में दो यूनिट्स होती हैं और दोनों के बीच में एक स्ट्रिक्ट सेपरेशन होता है, दोनों अपना काम करेंगे। दैट इज, आपने देखा होगा लेयर केक, उसमें केक में पेस्ट्री आपने खाई होगी ना, पेस्ट्री में अलग अलग लेयर्स होती हैं, एक क्रीम की लेयर हो गई, एक चॉकलेट की लेयर हो गई, एक ब्रेड की लेयर हो गई, उसमें हर लेयर एकदम साफ साफ दिखती है। तो अमेरिका में ना सेंटर और स्टेट के बीच के पावर का डिवीजन बिल्कुल वैसे ही क्लियर है जैसे कि एक केक में उनकी लेयर्स क्लियर होती हैं। ठीक है, जबकि इंडिया में ऐसा नहीं है। इंडिया में जो सेंटर है वो थोड़ा सा ज्यादा पावरफुल है, सेंटर बिग ब्रदर का रोल प्ले करता है, स्टेट्स के साथ वो कोऑपरेट करता है और एक कंपोजिट डेवलपमेंट इंश्योर करता है। तो दो मॉडल्स हैं यहां पे। डुअल फेडरलिज्म क्या है? डुअल फेडरलिज्म में यह है कि स्टेट्स के अपने राइट्स होते हैं और सेंटर के या फेडरल गवर्नमेंट के अपने राइट्स होते हैं, दोनों अपने अलग अलग डोमेन में काम करते हैं और ये राइट्स जो हैं वो विजिबल होते हैं। जब दो गवर्नमेंट्स के बीच में एक वाटर टाइट कंपार्टमेंटलाइजेशन हो, वाटर टाइट डिवीजन हो, तो उसे कहा जाता है डुअल फेडरलिज्म, जो अमेरिका में है। और दोनों एक दूसरे के ऊपर, मतलब दोनों एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होते हैं, तो इसे ट्रू डुअल गवर्नमेंट कहा जाता है। अमेरिका में ये चलता है, स्टेट का अपना काम है, सेंटर का अपना काम है, कोई एक दूसरे में इंटरवीन नहीं करता। ट्रू सेंस में सेपरेशन ऑफ पावर भी वहां पे वर्क करता है। अलग अलग ऑर्गन के गवर्नमेंट भी इंडिपेंडेंट तरीके से काम करते हैं और सेंटर की जो यूनिट है वो भी स्टेट यूनिट से अलग काम करती है। और कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, कोऑपरेटिव जो फेडरलिज्म होता है उसमें आपस में मिलके वो कोऑपरेट करते हैं। तो जो डुअल फेडरलिज्म है वो कॉन्सेप्ट ऑफ इंडिपेंडेंस पे बेस्ड है कि सेंटर अलग है, स्टेट अलग है। और जो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म है वो इंटरडिपेंडेंस या इंटरलॉकिंग पे बेस्ड है, दोनों जुड़े होते हैं। जो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म है, यहां पे जो यूनियन है ना वो एक बिग ब्रदर का रोल प्ले करता है और वो जो बाकी के स्टेट्स हैं उनके साथ मिलकर कोऑपरेट करता है। ये ऐसे देशों में बहुत जरूरी होता है जहां पर सिसेशन की फीलिंग हो, जहां पे स्टेट्स अलग होना चाहते हो, या फिर रीजनल इंबैलेंस हो, कोई स्टेट बहुत ताकतवर है, बहुत रिसोर्सफुल है, कोई कम ताकतवर है, कम रिसोर्सफुल है। ऐसी कंडीशन में सेंटर को बिग ब्रदर के रोल में आना पड़ता है, नहीं लड़ मर लेंगे सब लोग, या तो टूट के अलग हो जाएंगे या लड़ लेंगे, ठीक है। तो ऐसे जैसे इंडिया की जो पॉलिटी है, इंडिया की पॉलिटी में सेंटर को बिग ब्रदर का रोल प्ले करना पड़ेगा। यहाँ पे कुछ स्टेट, अब झारखंड है, छत्तीसगढ़ है, बिहार है, ये अंडर डेवलप्ड है, कुछ स्टेट है अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, महाराष्ट्र है, केरला है, दे आर परफॉर्मिंग वेल। तो अब इस इंबैलेंस को कौन मैनेज करेगा? ये आपस में थोड़ी मैनेज करेंगे इस इंबैलेंस को, सेंटर को मैनेज करना पड़ेगा ना। कोई कह रहा है हमको अलग होना है, कोई कह रहा है इस रीजन को अलग करके एक देश बना दो, अब ऐसे थोड़ी होगा। फिर आपको वहां पे उस इंबैलेंस को मैनेज करने के लिए सेंटर को थोड़ा पावरफुल बनना पड़ेगा, बिग ब्रदर का रोल प्ले करना पड़ेगा। तो इसलिए कोऑपरेटिव फेडरलिज्म में जो सेंटर होता है वो बिग ब्रदर का रोल प्ले करता है और स्टेट्स के साथ कोऑपरेट करता है। वो खुद भी स्टेट्स के साथ कोऑपरेट करता है और स्टेट और स्टेट के बीच में भी कोऑपरेशन को इंश्योर करता है, ठीक है। तो जो अमेरिकन फेडरलिज्म है वो डुअल फेडरलिज्म है, हर लेयर एकदम क्लियर, कोई कंफ्यूजन नहीं। जबकि जो Indian Federalism है वो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म है, जिसे मार्बल केक फेडरलिज्म कहा जाता है। मार्बल में आपने देखा होगा ना, कलर एकदम मिक्स हो जाते हैं, जैसे यहीं देख लो, बगल में ही देख लो, यही है, कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, सब मिक्स कर दिया, ब्लैक एंड व्हाइट अनइवन तरीके से। यहाँ पे सब मिक्स होता है, यहाँ पे आप एकदम क्लियर कट डिवीजन नहीं देख सकते। Indian Federalism का क्या यूनिक फीचर है, वही बात जो हम शुरू में कर रहे थे। इंडिया में एग्जीक्यूटिव फेडरलिज्म है, जबकि यूएसए में लेजिस्लेटिव फेडरलिज्म है, ठीक है। इंडिया में एग्जीक्यूशन में जो डिवीजन है पावर का वो ज्यादा क्लियर है, ये काम स्टेट ही करता है, जो सेंट्रल लॉ बना भी देता है ना उसको एग्जीक्यूट स्टेट ही करता है। कौन करेगा एग्जीक्यूट, कौन करेगा, ठीक है। रेलवे चलो सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसी है, लेकिन वो गुजर तो स्टेट्स में से रही ना, सिक्योरिटी कौन देखेगा, वो अच्छी तरीके से ऑपरेशनलाइज हो कौन देखेगा, स्टेट्स ही देखेंगे। तो यहां पे जो ज्यादा आपको फेडरलिज्म मिलेगा वो एग्जीक्यूशन में मिलेगा। ज्यादा इंपॉर्टेंट लॉज सेंटर बनाता है, स्टेट्स नहीं बनाते। ज्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट सेंटर के पास हैं। अमेरिका में ऐसा नहीं है, अमेरिका में उनके पास लेजिस्लेशन में भी काफी ज्यादा ऑटोनॉमी है। इंडिया एक एग्जाम्पल है असिमेट्रिकल फेडरलिज्म का, जिसकी बात हम लोग पहले कह रहे थे कि यहां पर हर स्टेट से इक्वल नंबर ऑफ लोग अपर हाउस में नहीं जाते, अलग-अलग स्टेट से अलग-अलग नंबर में लोग जाते हैं अकॉर्डिंग टू दी पॉपुलेशन। जबकि आप अमेरिका में देखो या फिर स्विट्जरलैंड में देखो तो वहां पे लोग इक्वल नंबर में जाते हैं, तो वो सिमेट्रिकल है। और ये इंडिया में जो मॉडल है वो असिमेट्रिकल है। इंडिया जैसी डाइवर्स कंट्री के लिए असिमेट्रिकल मॉडल ज्यादा बेहतर है। अल्फ्रेड स्टीफन ये कहते हैं कि जो यूएसए का मॉडल है वो डेमो कंट्रास्टिंग मॉडल है, जबकि इंडिया का जो मॉडल है वो डेमोस इनेबलिंग मॉडल है। डेमोस का मतलब क्या होता है?
पीपल, पीपल ना, तो वहां पे आप जो स्टेट का रिप्रेजेंटेशन है सेंटर पे वो इक्वल कर दे रहे हो, इस बात को नजरअंदाज करके कि किस स्टेट की पॉपुलेशन ज्यादा है किसकी कम है। तो आपने डेमोस को कहां ध्यान में रखा, तो आपका जो मॉडल हुआ वो डेमोस कंट्रास्टिंग हो गया कि नहीं? जो पॉपुलेशन है आपने उसको कंसिडरेशन में नहीं लिया, इक्वल नंबर में भेज दिया। हमारे यहाँ ऐसा नहीं है, हमारे यहाँ जिस स्टेट में पॉपुलेशन ज्यादा है वहां से राज्यसभा में ज्यादा मेंबर जाते हैं, तो हमारा जो मॉडल है वो डेमोस इनेबलिंग मॉडल है। ठीक है, तो अच्छा टर्म इन्होंने कॉइन किया है और हमारे लिए पॉजिटिव बात भी की है, तो हमें याद रखना चाहिए। ठीक है, बाकी लोग बुरी बुरी बातें तो करते ही रहते हैं इंडिया के बारे में, कोई अच्छी बात कर रहा है तो उसको भी याद रखिए। ग्रैनविल ऑस्टिन ये कहते हैं कि इंडिया का जो मॉडल है वो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का है, और केसी वियर का जो पॉइंट है वो रिजेक्ट करते हैं। वो कहते हैं देखो ये इधर उधर की बात मत करो, जो पॉलिटी होती है दो तरीके की होती है, एक होती है यूनिटरी, एक तरीके एक होती है फेडरल। अभी बीच में जबरदस्ती क्वासी फेडरल वाला मत घुसाओ, ऐसा कुछ नहीं होता। कोई स्टेट या तो फेडरल होगा या यूनिटरी होगा। आप किसी को क्वासी यूनिटरी बोल दो, किसी को क्वासी फेडरल बोल दो, किसी को क्वासी क्वासी यूनिटरी बोल दो, ये सब मत करो। ठीक है, तो कहते हैं कि इंडिया जो है वो एक कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को रिप्रेजेंट करता है, ये क्वासी फेडरलिज्म जैसा कुछ होता ही नहीं है। एक दो मॉडल होते हैं, एक यूनिटरी होता है और एक होता है फेडरल, और ये फेडरल है, ये यूनिटरी नहीं है। तो हो गया मामला क्लियर, जजमेंट दे दिया ऑस्टिन ने, यही हम मानेंगे क्योंकि ये अपने मतलब का है। मतलब आप ऐसे कंक्लूड कर सकते हो, जब भी आपको कंक्लूड करना हो तो आप ऑस्टिन को कोट करके कंक्लूड कर सकते हो कि ऑस्टिन कहते हैं कि दो ही मॉडल होता है, फिर हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है आप उसको कोट कर दो। और मतलब कितने आर्ग्यूमेंट्स हैं, अगर कोई बोले कि इंडिया जो है वो क्वासी फेडरल है और आपको रिजेक्ट करना है तो आप इनको कोट कर दो, ऑस्टिन को कोट कर दो, एस आर बोम्मई केस में सुप्रीम कोर्ट को कोट कर दो कि अपना मॉडल है। इसके अलावा जो यूएसए का सुप्रीम कोर्ट है जो दो तीन पैरामीटर बताता है, उन तीनों पैरामीटर पे हम फिट बैठते हैं, उसको कोट कर दो। प्रॉपर जस्टिफिकेशन है इंडिया के फेडरेशन होने का। यहां पे देखिए मॉरिस जोन्स, इनका यह कहना है कि इंडिया कॉम्बिनेशन है कोऑपरेटिव फेडरलिज्म का, जहां पे स्टेट्स बार्गेनिंग करते हैं, तो इस तरीके से ये एक कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की तरह काम करता है और कुछ स्टेट्स जो हैं बार्गेनिंग करने की कैपेसिटी रखते हैं और अपनी वो राइट्स को एसर्ट भी करते हैं। हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने एक नया टर्म कॉइन किया, that is cooperative competitive model. अभी तक बात चल रही थी कि हाँ जो सेंटर है वो बिग ब्रदर का रोल प्ले करेगा, कोऑपरेट करेगा। इन्होंने कहा, और स्टेट्स भी आपस में कोऑपरेट करेंगे। उन्होंने कहा स्टेट्स सिर्फ कोऑपरेट क्यों करेंगे, इनके बीच में एक हेल्दी कंपटीशन भी होना चाहिए। और इस हेल्दी कंपटीशन को मेंटेन करने के लिए उन्होंने एक संस्था बनाई जो पहले भी थी, उसका नाम रखा नीति आयोग। नीति आयोग से कहा इनके बीच में लड़ाई करवाते रहा करो बीच बीच में, तो वाटर इंडेक्स निकाल देंगे कि किसके यहाँ कैसा पानी है, ठीक है, रैंकिंग निकालते रहते हैं, सैनिटेशन इंडेक्स निकाल देंगे, एसडीजी इंडेक्स निकाल देंगे। तो वो आपस में लड़ाई करवाते रहते हैं कि कौन किसकी सिटी ज़्यादा सुंदर है, किसकी सिटी ज़्यादा साफ है, कौन एसडीजी ज़्यादा फॉलो कर रहा है, वो अपना इंडेक्स निकाल निकाल के लड़ाई करवाते रहते हैं। तो काइंड ऑफ वो कंपटीशन करवाते रहते हैं। तो उन्होंने कोऑपरेशन के साथ साथ कंपटीशन को भी इंक्लूड कर लिया कि कोऑपरेट भी करेंगे, कंपीट भी करेंगे, तब आगे बढ़ेंगे। ठीक है, देखो ये जो ये गुड गवर्नेंस का जो विजन है और डेवलपमेंट का विजन है उसको भी पूरा करता है, जहां पे आप कोऑपरेट भी करते हो और कंपीट भी करते हो ना। खाली कोऑपरेट करने से बात कैसे बनेगी। इसके अलावा जो कॉम्पिटिटिव कोऑपरेटिव मॉडल है, ये जो प्रेजेंट की गवर्नमेंट है उसकी जो एक थीम है, जो विजन है, सबका साथ सबका विकास, उसके साथ भी कॉन्सोनेंस में है। वो चाहते हैं सभी लोग कंपीट करेंगे तभी सभी लोग आगे बढ़ पाएंगे, खाली कोऑपरेट करने से आगे नहीं बढ़ेंगे। और जो नीति आयोग का फॉर्मेशन है और उसकी फंक्शनिंग है वो एक्चुअली में कॉम्पिटिटिव कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के ऊपर ही बेस्ड है कि कोऑपरेट भी कर रहे हैं, कंपीट भी कर रहे हैं। ये हो गया बेसिक, मतलब फेडरलिज्म के बारे में जो फंडामेंटल्स या बेसिक्स हमने समझने थे, स्कॉलर्स का व्यू समझना था, सुप्रीम कोर्ट का ओपिनियन समझना था, हमने सब समझ लिया है।